नमस्कार दोस्तों स्वागत है आज की इस वीडियो में दोस्तों यदि आप फेस्बुक उज़ करते हैं तो ये वीडियो जो है आपके लिए बहुत ही अलपूल होने वाला है दोस्तों यहाँ पर जो है फेस्बुक में एक नया आपको फीचर मिलता है जो कि यहाँ पर आप कर सकते, दिखे, Turn on Professional Mode, इसको यदिदी आप Open करते हैं, तो दिखे कुछ इस तरीके का इंटर्फेस आपको दिखता है, लेकिन यहां पर देखे, यहां पर जो है, यहां पर आपको Flyer का Option दीखता है, और aller flowing का भी δेखता है, तो दोस्तों, यहां पर दो option दिखता है एक floor और दूसरा है कि flowing तो दोस्तों यहाँ पर floor दिखता है वो तो ठीक है लेकिन यदि आप flowing को आप hide करना चाते हैं तो किस तरीके से कर सकते हैं बहुत सारे लोग जो है इस flowing option को hide करना चाते हैं तो चलिए हम आपको दिखा देते हैं कि किस तरीके से आप इस flowing option को hide कर सकते हैं देखिए यहाँ पर जो है 143 flowing दीख रहा है तो इसको यदि आप hide करना चाते हैं तो बहुत ही आसान इसे कर सकते हैं और यदि इसको आप hide नहीं करते हैं तो public में कोई भी किस किस को आपने flow किया है वो सारा आप यहां से पब्लिक देख सकता है यहां से तो चलिए आपको बताते हैं कि किस तरीके सा hide कर सकते हैं तो दोस्तो इसके लिए simple सा step आपको flow करना होगा तो सबसे पहले तो आपको setting में जाना है देखिए चलिए हम setting में जाते हैं तो सबसे पहले तो आपको setting में जाना है setting पर click किजे उसके बाद देखिए यहां पर आपको एक option मिलता है profile setting इस पर आपको click करना है यहां पर देखिए आपको privacy का option देखता है इस पर आपको click करना है उसके बाद देखिए यहां पर सबसे पहले में एक option मिलता है चेक फिवःफ इंपोर्टेन सेटिंग इस पर आपको किलिक करना है उसके बाद दिखें यहांपर आपको फोस्ट में आपको एक option दिखता है who can see what you say इस पर आपको click करना है उसके बाद जो है यहाँ पर continue पर click करना है उसके बाद आपको नीचे की तरफ side slide करना है उसके बाद देखें यहाँ पर सबसे नीचे आपको जो है option दिखेगा friend and flowing का तो इसको जो है यदि आप height रखना चाते है उसको height में रखना है तो last वाले को आप only me कर दीजे इससे होगा कि आपका जो flowing दिख रहा है वो height हो जाएगा तो इस तरीके से दोस्तों जो है आप किसको किसको flow कर रहे हैं आप अपने flowing को height में रख सकते हैं तो I hope दोस्तों यह जानकारी आपके लिए अच्छा रहा होगा यह वीडियो यह दिए अच्छा लगा तो please video को like and share जरूर करें